यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि जब इस तरह का गुणनखंड दिया रहेगा तो उसको किस तरह से बनाया जाता है। जैसा कि यहाँ पर दिया है x के पावर चार माइनस चार, और यहाँ पर भी ठीक उसी तरह से है नौ ए के पावर दो माइनस सोलह बी के पावर दो। तो अब हम एक एक करके इन दोनों गुणनखंड को बनाएंगे और बनाकर बताएंगे कि किस तरह से इसको सबसे आसान तरीका से बनाया जाता है। तो चलिए अब हम सबसे पहले पहला प्रश्न को बनाते हैं। तो पहला प्रश्न है x के पावर चार माइनस चार। तो देखिए बीजगणित का एक बहुत ही प्रमुख सूत्र है और वह सूत्र यह है कि a के पावर दो माइनस बी के पावर दो बराबर होता है, एक बार होता है a minus B और एक बार होता है a plus B. तो हम क्या करेंगे, दिमाग लगाकर किसी भी तरह से इसको ना इस रूप में ला देंगे और यदि यह इस रूप में आ गया तो फिर इस सूत्र पर बैठ जाएगा। और देखिए यह इसी रूप में है, हमें केवल इसमें थोड़ा सा चेंज करना है। तो देखिए हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर x के पावर चार है ना, तो क्या हम इसको x के पावर दो लिखकर इसका पावर हम दो लिख सकते हैं। देखिए इसका भी मान वही है, देखिए यह पावर पावर आपस में गुणा हो जाएगा तो यह भी हो जाएगा x के पावर चार। फिर यहाँ पर बीचवा में माइनस है तो माइनस, और इस चार को हम क्या लिख सकते हैं, तो इसको हम लिख सकते हैं दो के पावर दो, इसका भी मान हो जाएगा वही चार हो जाएगा। अब यह इस रूप में आ गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से सूत्र पर रख देंगे। तो देखिए यहाँ पर x के पावर दो जो है ना, यह a के काम करेगा और यह दो जो है ना, यह b के काम करेगा। तो हम इसको इस तरह से लिखेंगे, एक बार क्या लिखना है, a minus B लिखना है। तो एक बार हम लिखेंगे x के पावर दो माइनस दो, समझ में आ रहा है ना। और एक बार a plus B लिखना है, तो एक बार हम लिखेंगे x के पावर दो प्लस दो, और यहाँ पर a भी क्या है, तो यह a है और यह b है, और यही हो गया देखिए इसका भी गुणनखंड, और यही हो गया इसका राइट आंसर। हम दूसरा प्रश्न को बनाते हैं तो दूसरा प्रश्न भी बिल्कुल उसी तरह से है और यह भी इसी सूत्र से बनेगा। तो इसमें भी हमें क्या करना है, किसी भी तरह से इसको इस रूप में ला देना है। तो देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर नौ ए के पावर दो है ना, तो हम इसको लिखेंगे तीन ए के पावर दो, इस तरह से लिखेंगे। और जब हम इसको हल करेंगे ना तो इतना आ जाएगा। देखिए कैसे, तीन का स्क्वायर होगा तो नौ हो जाएगा और ए का स्क्वायर है तो ए का स्क्वायर है ये है, फिर माइनस है तो माइनस। उसी तरह से इसको हम क्या लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे चार बी के पावर दो। फिर इसको भी जब हम हल करेंगे तो यह आ जाएगा। अब यह जो है इस सूत्र पर आ गया है। इसको पूरा को मान लीजिए कि यह ए है और यह वाला बी है। अब इसको क्या करना है, इस सूत्र पर रख देना है। तो हम एक बार लिखेंगे three A minus four B और एक बार इसी को लिख देंगे हम three A plus four B और यही हो गया इसका राइट आंसर। तो इस तरह के गुणनखंड को इस तरह से बनाया जाता है।